नमस्कार दोस्तों, Prelim Booster News Discussion में आपका स्वागत है। चलिए शुरुआत करते हैं द हिंदू की इंपॉर्टेंट न्यूज़ से, जो कि हम डिस्कस करेंगे प्रीलिम पर्सपेक्टिव से। सबसे पहले है मर्सी पिटीशन। कंटेक्स्ट क्या है? कुलभूषण जाधव जो कि एक भारत के नागरिक हैं, जिन्होंने पाकिस्तान, पाकिस्तान ने जिन पे झूठा इल्जाम लगाया और उनको फांसी की सजा दी। अब बाद में सेकंड मर्सी पिटीशन डाली है कुलभूषण जाधव ने पाकिस्तानी अथॉरिटीज के आगे में। तो अब पाकिस्तान में मर्सी पिटीशन का क्या सिस्टम है वो तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं, लेकिन हमारे देश में मर्सी पिटीशन का क्या सिस्टम है वो प्रीलिम के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। चलिए वो थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। देखिए, हमारे देश में कोई भी ऐसा व्यक्ति जिसको सज़ा हुई हो, ऐसा कोई भी फॉरेन नेशनल हो या फिर भारत का नागरिक हो, वो चाहे तो अपनी सज़ा माफ़ी के लिए प्रेसिडेंट के आगे या फिर गवर्नर के आगे पिटीशन डाल सकता है, माफ़ी के लिए पिटीशन डाल सकता है। तो दो अथॉरिटीज़ हैं, प्रेसिडेंट के आगे भी, गवर्नर के आगे भी। और उसके अलावा देखिए, कोई मैक्सिमम लिमिट नहीं है, कोई मैक्सिमम कंडीशन नहीं है प्रेसिडेंट के ऊपर या गवर्नर के ऊपर कि आपको इतने, इतने समय में आपको उस पिटीशन को समाधान निकालना है या फिर उसका आंसर देना है। कोई भी टाइम लिमिट नहीं है। एक इंपॉर्टेंट बात, अब देखिए प्रेसिडेंट की बात की जाए तो ऐसा नहीं है कि प्रेसिडेंट अपनी सुविधा के अनुसार, अपनी मर्जी के अनुसार उस मर्सी पिटीशन पर फैसला ले सकते हैं। प्रेसिडेंट हमेशा काम करते हैं काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की एड एंड एडवाइस से। तो यहाँ पे मर्सी पिटीशन का आंसर देते समय वो एक प्रकार से सुनेंगे मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स जो उनको रेकमेंड करेगा वही फैसला लेना पड़ेगा प्रेसिडेंट को। उसके बाद में देख लेते हैं, प्रेसिडेंट जब मर्सी पिटीशन का फैसला करते हैं तो बाद में ये it is subjected to judicial review, यानी जो फैसला दिया प्रेसिडेंट ने वो केस भी सुप्रीम कोर्ट में जा सकता है। और को-, देखिए सारी पिटीशंस हैं। सबसे पहले मान लीजिए सुप्रीम कोर्ट का फाइनल वर्डिक्ट आ गया, उसके बाद में सुप्रीम कोर्ट अपने डिसीजन पर फिर से विचार कर सकता है, उस चीज़ को कहते हैं रिव्यू पिटीशन। रिव्यू पिटीशन के बाद में क्यूरेटिव पिटीशन भी हो सकती है। इसके अलावा मर्सी पिटीशन प्रेसिडेंट को भी डाली जा सकती है और गवर्नर को भी डाली जा सकती है। आगे देखिए sedition charges, section 124 A. Context है मध्य प्रदेश का ये केस है। मध्य प्रदेश के केस में क्या हुआ, 15 ऐसे लोग जिन पे सिडिशन के चार्जेस लगाए गए थे। हुआ क्या था, आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी के फाइनल में पाकिस्तान की जीत हुई और इंडिया की हार हुई। तो 15 लोगों ने पाकिस्तान की जीत को सेलिब्रेट किया, बाद में उनके ऊपर में सिडिशन के चार्जेस लगाए गए थे, तो काफ़ी क्रिटिसिज्म इस चीज़ का हुआ था। तो सेक्शन 124 ए है क्या, वो हम देख लेते हैं। देखिए, कोई भी व्यक्ति अपने वर्ड से या फिर बोल रहा हो या फिर लिख रहा हो, कोई ऐसी विजिबल रिप्रेजेंटेशन करे, कुछ लिख के दिखाए, चित्र बनाए कोई चीज़ का, अगर इन सब चीज़ों से वो हेट्रेड फैलाता है सरकार के खिलाफ में, कंटेम्प्ट करता है सरकार की, या फिर सरकार के खिलाफ में नफरत फैलाने की कोशिश करता है, तो उस पर इस तरह के चार्जेस लग सकते हैं। तो कितनी सज़ा हो सकती है, देखिए इम्प्रिजनमेंट, इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ भी हो सकती है, इसके साथ साथ फाइन या फिर 3 साल की सज़ा और फाइन हो सकते हैं। तो ये है सिडिशन चार्जेस। ये हमने इसलिए डिस्कस किया क्योंकि काफ़ी बार ये सुर्खियों में रहता है कि सिडिशन चार्जेस का गलत इस्तेमाल किया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा, या फिर काफ़ी कॉन्ट्रोवर्शियल ये रहता है।
आगे देखिए है Pattiseema lift irrigation project. Pattiseema lift irrigation project क्या है? ये जोड़ रहा है कृष्णा और गोदावरी नदियों को। जब कृष्णा और गोदावरी नदियों को जोड़ दिया जाएगा तो देखिए ये रायलसीमा का जो रीजन है आंध्र प्रदेश का, यहाँ पे काफ़ी बार सूखा आता है, वो सूखा नहीं रहेगा और सिंचाई की सुविधाएँ उपलब्ध हो जाएगी। ये फिलहाल 2015 में यूपीएससी ने इस पे क्वेश्चन पूछा था और फिर से सुर्खियों में है। क्यों सुर्खियों में है? क्योंकि देखिए ये लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में इसका नाम दर्ज हो गया है पत्तीसीमा लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट का। रिकॉर्ड टाइम में एक साल के अंदर अंदर ये प्रोजेक्ट कंप्लीट हो गया, तो इसलिए आप इसे याद रखिएगा। योगा विलेज, केरला का जो विलेज है जिसका नाम है कुन्नम थनम, कुन्नम थनम, ये पहला ऐसा विलेज है जिसे योगा विलेज डिक्लेयर कर दिया गया है। योगा विलेज मतलब इस गांव का परि-, जितने घर हैं वहां पे, जितनी फैमिलीज हैं, उनमें से कम से कम एक पर्सन जिसको ट्रेन किया जाएगा योगा डिसिप्लिन के अंदर में, इसलिए इस पूरे गांव को योगा विलेज डिक्लेयर किया गया है। नाम है कुन्नम थनम। आगे है पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। आज एक बड़ी सी न्यूज़ है, ज़्यादा वैसे माइन्यूट डिटेल्स है, मतलब काफ़ी ज़्यादा डिटेल्स हैं, लेकिन फैक्चुअल डिटेल्स काफ़ी ज़्यादा हैं इसमें, इस न्यूज़ में। अब देखिए न्यूज़ ये है PSLV polar satellite launch vehicle. ये सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल है। मान लीजिए कोई भी सैटेलाइट लॉन्च करना हो तो काइंड ऑफ जैसे मान लीजिए ट्रांसपोर्टेशन होता है, कोई भी कार किसी सामान को इधर से एक स्थान से दूसरे स्थान पे भेजती है, ठीक उसी तरह ये सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल जो होते हैं वो सैटेलाइट को नीचे से ऊपर तक लेके जाते हैं, समझ गए। तो पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल ने एक सैटेलाइट है जिसका नाम है कार्टोसेट सेकंड। ये सैटेलाइट जो है ये है अर्थ ऑब्जर्वेशनल सैटेलाइट है, तो इसको देखिए ऑर्बिट में पहुंचा दिया पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल ने। और थोड़ी बहुत जो मिसलिनियस इंफॉर्मेशन पीटी के लिए आपके काम आ सकती है। चार स्टेजेस होते हैं देखिए पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल में, और जो दूसरा GSLV geo synchronous satellite launch vehicle में तीन स्टेजेस होते हैं। और क्या डिफरेंस है जियो सिंक्रोनस और जियो स्टेशनरी में? देखिए जियो सिंक्रोनस, अब वैसे तो ये देखिए पूरा वैसे समझ में आएगा आपको चित्र बना के, तो चित्र मुझे इंक्लूड करना चाहिए था। देखिए सिंपल थोड़ा सा ऐसे समझ लीजिए, बाद में तो हम साइंस एंड टेक जब डिटेल में डिस्कस करेंगे तब ये पूरा जो जितने भी सारी डिटेल्स हैं उनको डिस्कस करेंगे। अब देखिए धरती से देखने पे जो जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट्स होते हैं वो एक टाइम पे उसी स्थान पे मिलेंगे। मान लीजिए चार, चार बजे आप देख रहे हो तो उसी लोकेशन पे मिलेंगे, छह बजे देख रहे हो तो उसी लोकेशन पे मिलेंगे। ये होते हैं जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट्स, आठ की शेप में ये होते हैं, आठ की शेप में चलते हैं, ट्रैवल करते हैं। और जियो स्टेशनरी जो सैटेलाइट्स होते हैं वो तो अर्थ के साथ साथ चलते हैं, वो एक ही लोकेशन पे दिखेंगे आपको हर समय, समझ गए, हर समय एक ही लोकेशन पे आपको ये दिखेंगे जियो स्टेशनरी सैटेलाइट्स। और वेदर सैटेलाइट्स ये हो सकते हैं, टीवी सैटेलाइट्स हो सकते हैं, और ये इन सभी चीज़ों को ये मॉनिटर करते हैं।
दो और भी होते हैं, पोलर ऑर्बिट। पोलर ऑर्बिट में क्या आता है, मान लीजिए देखिए ये अर्थ है, यहाँ पे तो होते हैं जियो स्टेशनरी जो इक्वेटर के चारों ओर चक्कर लगाते हैं, और मान लीजिए जो पोलर के चारों ओर चक्कर लगाते हैं वो होते हैं हमारे polar orbits. Sun synchronous orbit कौन सा होता है? वो ऑर्बिट जहां पे जो सैटेलाइट्स हैं हमेशा जिनको सूर्य की किरणें मिलती रहे, they are in the constant touch of the sunlight. इसलिए ताकि देखिए इनके जो मकसद होता है ये होता है कि स्पाई के लिए यूज होते हैं, इमेजिंग के लिए, या फिर वेदर सैटेलाइट्स ये होते हैं, इसलिए हमेशा इनको सूर्य की रोशनी मिलती रहनी चाहिए। तो उस ऑर्बिट में जो सैटेलाइट चक्कर लगाते हैं वो होते हैं सन सिंक्रोनस सैटेलाइट्स, और जो ऑर्बिट है उसका नाम है सन सिंक्रोनस ऑर्बिट। वेट कितना होता है? वेट तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट वैसे है नहीं। सन सिंक्रोनस या पोलर ऑर्बिट का जो वेट, सैटेलाइट्स का जो वेट होता है वो 1750 किलोग्राम, और जियो सिंक्रोनस या फिर जियो स्टेशनरी सैटेलाइट्स होते हैं उनका वेट होता है 1425 किलोग्राम। तो ये हम करेंगे डिटेल में जब हम साइंस एंड टेक डिस्कस करेंगे। न्यूज़ में तो कुछ भी नहीं है, जो कुछ डिस्कस किया हमने काफ़ी कुछ एक्स्ट्रा ही डिस्कस किया, चिंता मत कीजिए, छोड़ेंगे नहीं हम कुछ भी। यूपीएससी ने काफ़ी अलग पैटर्न से इस बार पेपर पूछा है, तो एक स्टेप हम उनसे आगे ही रहने की कोशिश करेंगे, चिंता मत कीजिए आप। इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी कोड 2016, आज एडिटोरियल की वीडियो में हमने डिटेल से इस मुद्दे पर चर्चा करी थी, ठीक है। तो उसमें क्या थे, उसमें ये डिस्कस किया था हमने कि बैकग्राउंड क्या था। बैकग्राउंड देखने के लिए आप सुबह का वीडियो देखो, प्रीलिम के लिए क्या इंपॉर्टेंट है वो हम यहाँ पे देख लेते हैं। इन्होंने कहा कि देखिए आरबीआई ने कहा 55 केसेस को आप इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड के हिसाब से सोल्व कीजिए, अदरवाइज आप एक्शन फेस कीजिए। नॉन परफॉर्मिंग एसेट की प्रॉब्लम काफी ज्यादा बढ़ गई है। कल, कल के वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि स्ट्रेटेजिक एसेट क्या होता है। इसके अलावा हमने स्ट्रेस्ड एसेट के बारे में भी डिस्कस किया था। तो आप बताइए कमेंट में नीचे आप बताइएगा कि स्ट्रेस्ड एसेट क्या होते हैं, आप बताइएगा, रिवीजन हो जाएगा। परसों की वीडियो में हमने डिस्कस किया था what are the stressed assets. अब देखिए नॉन परफॉर्मिंग एसेट जो है वो बढ़ता ही जा रहा है, 8 लाख करोड़ का ये हो चुका है। और जो इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी कोड आया था वो इन केसेस को, जो बैंक्रप्सी के केसेस को जल्दी सोल्व करने के लिए आया था। पहले बहुत ज़्यादा अथॉरिटीज थे, अब ये सिंगल अथॉरिटी बना दी गई है, एक मिनिमम टाइम फ्रेम रखा गया है 180 डेज। 180 डेज में इनको ये केसेस को सुलझाना है। अब देखिए जो इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल्स होते हैं ये एक प्रकार से मीडिएशन का काम करते हैं, बीच में एक प्रकार से समझौता करवाते हैं बैंक्स के बीच में और जो, जो जिन्होंने लोन लिया था कंपनीज वो लोन नहीं चुका पा रहे हैं उनके बीच में। अब कई सारे सॉल्यूशंस ये पेश कर सकते हैं, जैसे five by twenty five S D R. Five by twenty five क्या होता है, मान लीजिए देखिए इनको लगता है, आरबीआई ने स्कीम चलाई थी, अगर बैंक्स को लगता है कि कोई कंपनी वास्तव में अपना लोन नहीं चुका पा रही है, कोई गड़बड़ी उनकी तरफ से नहीं है, इकोनॉमी ही सही ढंग से नहीं चल रही है, उनके प्रोजेक्ट्स जो है उनको क्लियरेंस नहीं मिल पा रहे हैं, तो वो अपने दिए गए लोन को रिस्ट्रक्चर कर सकते हैं कि आप वो मियाद बढ़ा सकते हैं कि 25 साल आप और ले लीजिए और हर 5 साल बाद हम जो लोन की टर्म्स हैं वो चेंज करेंगे। तो इस स्कीम को कहा गया था फाइव बाय ट्वेंटी फाइव। इसी तरह से जो भी करवाना होगा, यानी ये जो मीडिएटर होंगे इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल्स, वो मीडिएशन करवाएंगे बैंक्स के बीच में और इंडिविजुअल्स या कंपनीज के बीच में जिनको लोन वापस करना है। लेकिन एक चीज याद रखिएगा, क्या है वो चीज़? देखिए, कोई भी कंपनी होती है ना, वो कई सारे बैंक से लोन लेती है। वो लोन ले सकती है जैसे एचडीएफसी से, आईसीआईसीआई से, कई चीज़ों से लोन ले सकती है। अगर वो लोन चुकाते हैं तो ठीक है, नहीं तो बैंक्स क्या करते हैं, उनके एसेट को बेच देते हैं। मान लीजिए किंगफिशर ने लोन लिया नहीं चुका पाए तो किंगफिशर के विमान बेच देंगे या फिर किंगफिशर के जो बिल्डिंग्स हैं वो बेच देंगे। लेकिन मान लीजिए जिन जिन कंपनी से, जिन जिन बैंक से लोन लिया है, 75% ऑफ क्रेडिटर्स, 75% ऑफ क्रेडिटर्स जब मानेंगे तभी जाके जो इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल्स हैं वो मीडिएशन कराते हैं, वो तब उन, उनको कहा जाएगा कि हाँ भी आप, आप अभी समझौता करवाइए। जब तक 75% क्रेडिटर्स यानी जिन्होंने लोन दिया वो नहीं मानेंगे तब तक इस चीज़ पे वो नहीं कहेंगे इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल्स को, मीडिएटर्स को कि आप समझौता करवाइए हमारे बीच में और उन इंडिविजुअल से कंपनीज के बीच में जिन्होंने लोन लिया है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट था। अब थोड़ा सा ये देख लेते हैं insolvency bankruptcy board of India में कौन-कौन आता है। 10 सदस्य होते हैं इसमें। देखिए, एक चेयरमैन होता है, 4 सदस्य आरबीआई की तरफ से, 5 सदस्य गवर्नमेंट की तरफ से। आरबीआई एक को नॉमिनेट करता है, बाकी 3 एक्स ऑफिशियो होते हैं और गवर्नमेंट में से मिनिमम 3 जो होते हैं वो फुल टाइम मेंबर्स होते हैं। सिलेक्शन कमेटी कौन, कौन इनको सिलेक्ट करता है? कैबिनेट सेक्रेटरी की अध्यक्षता में कमेटी होती है, वो इनको सिलेक्ट करते हैं। टर्म कितनी होती है? 5 साल या फिर 65 ईयर्स, जो जल्दी पूरा हो जाए, या तो 5 साल जल्दी पूरा हो जाए या फिर 5 साल से पहले ही अगर 65 एज पूरी हो गई तो वो टर्म खत्म हो जाएगी किसी भी मेंबर की। री अपॉइंटमेंट के लिए वो एलिजिबल हैं। अब पीआईबी डिस्कशन हम करते हैं। <clears throat> Sweden, Bharat के प्रधानमंत्री ने स्वीडन के प्रधान, स्वीडन के जो प्रधानमंत्री हैं उनका धन्यवाद किया मेक इन इंडिया में स्पोर्ट के लिए। तो एक लोकेशन देख लेते हैं, स्वीडन की लोकेशन कहाँ है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे स्वीडन की लोकेशन है। स्कैंडिनेवियन कंट्रीज में ये आते हैं। स्कैंडिनेवियन कंट्रीज में मैंने तो वैसे 3 कंट्रीज आते हैं, देखिए, एक नॉर्वे, एक स्वीडन और एक पुर्तगाल। पुर्तगाल नहीं, डेनमार्क, सॉरी, पुर्तगाल तो गरीब देश है, पिग्स में आता है, गरीब नहीं है मतलब, कहने का मतलब वो है ना, आपको याद होगा यूरोप में रिसेशन आया था तो 4-5 जो देश थे जहाँ जिनकी वजह से एक प्रकार से वो क्राइसिस आए थे, तो कौन-कौन से वो 4-5 देश थे? पुर्तगाल था, आयरलैंड था, आयरलैंड नहीं था शायद, इटली था, सॉरी मुझे पिग्स का पूरा एकदम से कौन-कौन से कंट्रीज थे वो याद नहीं है, जी फॉर ग्रीस थे और ये सारे देश थे। उसके, उसके बाद में क्या है देखिए, सरकार ने डिसाइड किया कि एक ग्रुप की नई सर्विसेज का निर्माण करेगा, मतलब आईईएस के अंदर में Indian naval material management service का निर्माण करेगी सरकार। जैसे आईईएस का टेस्ट होता है ना, इंडियन इंजीनियरिंग सर्विस, तो उसमें काफ़ी सारी सर्विस आती हैं आईईएस के अंदर में, जैसे रेलवे स्टोर मैनेजमेंट सर्विस ऐसी कुछ सर्विस है जो कि रेलवे के स्टोर को मैनेज करती है कि क्या क्या चीज़ नई प्रोक्योर करनी है, वेयर हाउसिंग में कौन सी चीज़ कैसे स्टोर होगी। अब उसी सेम चीज़ के लिए सरकार अपनी नेवल जो स्टोर है उस, उससे रिलेटेड जो मैनेजमेंट सर्विस है बना रही है, Indian naval material management service. तो इससे क्या होगा, देखिए आईएएस का पेपर तो काफ़ी लोग पढ़ के देते हैं ना, काफ़ी एक प्रकार से पढ़े लिखे पढ़े लिखे तो वैसे और भी होते हैं, लेकिन हाईली प्रोफेशनल, हाईली एफिशिएंट जो लोग हैं वो एंटर करेंगे इस सर्विस में, जिसका नाम होगा Indian naval material management service. तो सरकार को काफ़ी फायदा होगा। कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर में आएगी? ये आएगी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर में। तो चार पाँच चीज़ें याद रखिएगा आप। कौन कौन सी चीज़ें? जैसे एक तो कौन सा ग्रुप की सर्विस में ऐड होंगी ये? ये होंगी ए ग्रुप की इंजीनियरिंग सर्विस के अंदर में। आईएएस में नहीं होंगे, यानी जो सिविल सर्विसेज में नहीं होंगे, ये इंजीनियरिंग सर्विस में ऐड होंगे। दूसरा, इस एफिशिएंसी इंप्रूव करेंगे स्टोर के, और आएंगे कौन से मिनिस्ट्री में? मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में। आगे देखिए, कैबिनेट ने अप्रूव कर दिया, कई सारे एमओयू साइन होंगे कई सारे देशों के साथ में। ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं, लेकिन ये इसलिए इंपॉर्टेंट है, लास्ट में इस दो तीन स्लाइड के बाद मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा एक। अब देखिए, ऑस्ट्रेलिया के साथ में एक एमओयू साइन हुआ टेक्सटाइल, क्लोथिंग, फैशन से रिलेटेड जो भी एरिया है वहां पे, और कौन से डिपार्टमेंट ने साइन किया? Department of foreign affairs and trade ने। आर्मेनिया के साथ में, आर्मेनिया कहाँ है? यहाँ पे देख लीजिए, ये लोकेशन है आर्मेनिया की, ये आर्मेनिया ब्लैक सी से टच करता है, टर्की से टच करता है, यहाँ पे नीचे, उसके बाद में अजरबैजान से टच करता है, जॉर्जिया से टच करता है, लेकिन कैस्पियन सी से टच नहीं करता आर्मेनिया। तो आर्मेनिया के साथ में भी हमने एक एमओयू साइन किया, peaceful use of outer space, outer space का पीसफुल यूज हो, उससे रिलेटेड हमने ये एमओयू साइन किया है आर्मेनिया के साथ में। श्रीलंका के साथ में हमने एमओयू साइन किया है traditional system of medicine and homeopathy, तो इससे रिलेटेड मिनिस्ट्री ऑफ आयुष ने ये एमओयू साइन किया है श्रीलंका के साथ में। पुर्तगाल के साथ में भी हमने एक एमओयू साइन किया है public administration and governance of reforms, ये आता है ministry of personnel public grievances and pensions के अंतर्गत। ये देखिए, ये पोजीशन है पुर्तगाल की, अटलांटिक ओशन के पास में है पुर्तगाल और अफ्रीका के पास में है, अफ्रीका से टच होता है, ये स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर है। चलिए आगे चलते हैं, नीदरलैंड। नीदरलैंड के साथ में देखिए कैबिनेट ने एक एमओयू अप्रूव किया है एक, एक प्रकार से, वो है bilateral cooperation, water resources and management को लेके बायलेटरल कोऑपरेशन हो, जो भी टेक्नोलॉजी दोनों देशों के पास में है एक दूसरे से शेयर करें। नीदरलैंड की पोजीशन यहाँ पे है, कभी-कभी क्रिकेट भी खेलता है नीदरलैंड। ये फ्रांस, बेल्जियम, जर्मनी के ऊपर है नीदरलैंड, यहाँ पे है, ठीक है। अब बताइए, क्वेश्चन का आंसर दीजिए। इस प्रकार से यूपीएससी क्वेश्चन पूछ लेती है रिसेंटली, क्योंकि देखिए पीआईबी का अभी कुछ भी हम छोड़ने वाले नहीं हैं। पीआईबी के काफी सारे क्वेश्चंस पूछे हैं यूपीएससी ने, तो सब कुछ करने, कवर करने की कोशिश करेंगे, चाहे एक दो चीज फालतू हो जाए, लेकिन छूटना नहीं चाहिए। बस बहुत हो गया, इस बार का जो भी आपका अटेम्प्ट होगा वो अंतिम अटेम्प्ट होगा, ठीक है। इस बार कुछ भी हो, इतनी मेहनत हम कर देंगे कि जो भी लोग कहते हैं कि ये लक फैक्टर काम करता है, इतनी मेहनत कर देंगे कि जो लक फैक्टर है उसे मिनिमाइज हम कर देंगे, कम से कम लक फैक्टर हो, अप्लाई हो, और जितना ज्यादा हो चीजें हमें याद हों। अब देखिए ये है ऑस्ट्रेलिया के साथ में हमने अभी डिस्कस किया था टेक्सटाइल क्लोथिंग, और आर्मेनिया के साथ में हमने डिस्कस किया था आउटर स्पेस से रिलेटेड डील कर रहे हैं, श्रीलंका के साथ में आयुष से रिलेटेड डील कर रहे हैं, पुर्तगाल के साथ में public administration and governance reforms, Netherland के साथ में जो एमओयू साइन किया वो वाटर रिसोर्सेज के साथ साइन किया। अब ये इस चीज़ में आप कंफ्यूज मत हो जाना कि कौन सी चीज़ें कौन सी मिनिस्ट्री के अंतर्गत आती हैं। मेडिसिन एंड होम्योपैथी नाम से ही जग जाहिर है कि मिनिस्ट्री ऑफ आयुष के अंदर में आती है, outer space department of space. एक चीज़ का आप आंसर दीजिएगा, डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस कौन सी मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है? डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस कौन सी मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है? नीचे कमेंट में आप इसका आंसर दीजिएगा। टेक्सटाइल, और आप भी आंसर दीजिएगा तो उसके बाद में आंसर दोगे तो इस प्रकार से पहले हमने क्या किया था, कमेंट जो थे वो यूट्यूब की तरफ से डिसेबल हो गए थे, तो अब दोबारा से हम इस प्रकार से इंटरेक्टिव सेशन रखेंगे ताकि आप जो कमेंट करो, अपनी जो भी इंफॉर्मेशन आप ऐड करना चाहते हो, कुछ अपनी तरफ से इंफॉर्मेशन देना चाहते हो, वो भी आप अपनी तरफ से इंफॉर्मेशन दो। जैसे आयुष के बारे में आप कुछ ऐड करना चाहते हो, इससे क्या होगा, इससे ज़्यादा से ज़्यादा जो नॉलेज है वो मिलेगी सभी को। इसलिए ये काम करना, मैं आपके लिए इतनी मेहनत कर रहा हूं तो आप भी थोड़ी मेहनत कीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। Ministry of AYUSH, ministry of AYUSH के बारे में थोड़ी सी ये इंफॉर्मेशन है। पहले ये डिपार्टमेंट ऑफ आयुष होया करता था, सिर्फ ये हेल्थ मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता था और सिर्फ डिपार्टमेंट ऑफ आयुष हुआ करता था, लेकिन बाद में 2014 में गवर्नमेंट ने इसे फुल फ्लेज मिनिस्ट्री बना दी। कौन कौन सी चीज़ें आती है इसके अंदर? A for Ayurveda, Y for yoga और नेचुरोपैथी, यूनानी, सिद्धा, होम्योपैथी, ये सब चीज़ें आती हैं। और एक और जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है सारिपा। यहाँ पे देखिए, ये जो है ये ट्रेडिशनल तिबेटन मेडिसिन है। बस इतनी ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है प्रीलिम के पर्सपेक्टिव से। ये सारी जो चीज़ें हैं वो भी देखिए यहाँ पे आती हैं। बॉडीज, ये सारी जो बॉडीज हैं वो मिनिस्ट्री ऑफ आयुष के अंतर्गत आती हैं। नाम से ही पता लग जाएगा, कोई खास ज़्यादा सोचने विचारने की आवश्यकता नहीं है। देखिए, central council for research in Ayurveda, central council for research in Siddha, central council for research in Unani, central council for research in homeopathy. नाम से ही पता लग रहा है सब चीज़ों का, अलग से रट्टा मारने की आवश्यकता नहीं है। ये दो चीज़ें हैं, ये देख लेना। Pharmacopoeial laboratory for Indian medicine P L I M और homeopathic pharmacopoeia laboratory S P L, ये दोनों चीज़ें आप याद रख लेना। ये भी आती है मिनिस्ट्री ऑफ आयुष के अंतर्गत। आगे देखिए नेशनल प्रोडक्टिविटी काउंसिल। अब देखिए पिछले साल सरकार ने क्या किया, एनवायरनमेंट से रिलेटेड कई सारे नए रूल्स लेके आई, प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स 2016, ई वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स या फिर बायोमेडिकल वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स। अब इन सबको कोऑर्डिनेट कौन करेगा? इन सबको कोऑर्डिनेट करने के लिए, इंप्लीमेंट करने के लिए सरकार ने एक बॉडी का निर्माण किया है जिसका नाम है national productivity council. National productivity council जो है वो सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के साथ में मिलकर काम करेगा और इन छह एनवायरनमेंट से रिलेटेड जो रूल्स आए थे इन छह रूल्स को इंप्लीमेंट करने का काम करेगा। तो नाम याद रखिएगा नेशनल प्रोडक्टिविटी काउंसिल। कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर है ये, यहां पे आप फंस जाओगे। कौन सी मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है बताइए, बताइए। आपके हिसाब से या मेरे हिसाब से आएगा ये इन्वायरमेंट मिनिस्ट्री के अंतर्गत, लेकिन हम गलत हो जाएंगे। ये आएगा ऑटोनोमस बॉडी है और आती है ministry of commerce and industry के अंतर्गत। समझ गए, याद रखिएगा, ट्रिक है ये, मतलब ट्रैप है, फंस जाएंगे अगर हमने ध्यान पे नहीं रखा इस चीज को। तो आगे सर्वे ऑफ इंडिया है। सर्वे ऑफ इंडिया कुछ नहीं, एक सर्वे करता है और मैपिंग करता है चीज़ों की, कौन सी मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है वो इंपॉर्टेंट है। ये आता है साइंस एंड टेक्नोलॉजी मिनिस्ट्री के अंतर्गत। और उसके बाद में देखिए आप एक चीज़ और पूछता हूं आपसे, ये बताइए कि जो मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है, मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट कौन सी मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है? सर्वे ऑफ इंडिया तो आप, मैंने मान लिया कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी के अंतर्गत आता है, मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट आप बताइएगा। सेवनटीन सिक्सटी सेवन के अंतर्गत इसे बनाया गया था और देहरादून में इसका हेडक्वार्टर है। Oldest scientific department of government of India ये है। आगे देखिए open defecation free of states of India. देखिए ओपन डेफिकेशन फ्री स्टेट्स कौन कौन से हैं? पहले तीन स्टेट थे, सिक्किम सबसे पहले हमारे देश में ओपन डेफिकेशन फ्री स्टेट घोषित किया गया था, उसके बाद में हिमाचल प्रदेश, फिर केरला। अब दो और स्टेट्स को ओपन डेफिकेशन फ्री घोषित कर दिया गया है। चौथे नंबर पे है उत्तराखंड, पांचवें नंबर पे हरियाणा। तो अब पांच स्टेट्स ऐसे हो गए जो ओपन डेफिकेशन फ्री हैं, खुले में शौच इत्यादि नहीं जाते यहाँ पे लोग। तो याद रखिएगा पांच स्टेट्स, पहला सिक्किम, दूसरा हिमाचल प्रदेश, तीसरा केरला, चौथा उत्तराखंड, पांचवा Haryana. Employee provident fund EPFO, EPFO का एग्जाम भी होता है, अभी यूपीएससी ने एग्जाम भी लिया था ईपीएफओ का। इन्होंने देखिए एक साइन एमओयू साइन किया है हुडको के साथ में, तो ये एमओयू तो इंपॉर्टेंट नहीं है, बॉडी इंपॉर्टेंट है। स्टैचुरी बॉडी है, पार्लियामेंट के एक एक्ट से बनाई गई है, पहले ऑर्डिनेंस से बनाई थी, फिर बाद में इसे एक्ट से पास कर दिया गया था, इस बॉडी को बनाने के लिए एक्ट पास कर दिया गया था। ये आती है ministry of labour and employment के अंतर्गत। तीन स्कीम्स मेनली इसके अंतर्गत, इसके अंडर में आती है, डिपॉजिट लिंक्ड इंश्योरेंस 1976, प्रोविडेंट फंड 1955 और pension 1995। Labour identification number LIN और यूनिवर्सल अकाउंट नंबर यूएसी, ये सब भी इसी ईपीएफओ ऑर्गेनाइजेशन के अंदर आते हैं। याद होगा देखिए जो भी लोग गवर्नमेंट जॉब करते हैं या फिर दूसरी जॉब करते हैं इवन प्राइवेट में भी, तो पीएफ जमा होता है, प्राइवेट फंड जमा होता है। तो वो कौन सी बॉडी डील करती है इस जो प्रोविडेंट फंड है, सॉरी सॉरी प्राइवेट फंड बोला ना मैंने, हाँ प्रोविडेंट फंड, प्रोविडेंट फंड से कौन सी बॉडी डील करती है, वो करती है ईपीएफओ। कैसे जो पैसा इकट्ठा हुआ सरकार उस पैसे को, यानी जो उस पैसे को कैसे यूज करेगी, वो सब चीज़ें डिसाइड करती है ईपीएफओ। तो क्वेश्चन इस प्रकार से आ सकता है, जैसे लेबर आइडेंटिफिकेशन नंबर से कौन सी बॉडी डील करती है, तो याद रखना है हमें ईपीएफओ डील करती है। रिकैप कर लेते हैं आज हमने क्या क्या डिस्कस किया। आज हमने देखिए द हिंदू का मर्सी पिटीशन के बारे में डिस्कस किया, सिडिशन चार्जेस डिस्कस किए, पति सीमा ने लिम्का रिकॉर्ड में अपना नाम रजिस्टर करवाया वो डिस्कस किया, योगा, योगा विलेज केरला का एक विलेज उसको yoga first yoga village declare किया गया, पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल के बारे में हमने ब्रीफ डिस्कशन किया, इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी कोड के बारे में हमने जाना, पीआईबी के बारे में हमने ये सारे एमओयूज के बारे में जाना, नेशनल प्रोडक्टिविटी काउंसिल के बारे में जाना और open defecation free states of India के बारे में हमने जाना, एम्प्लॉई प्रोविडेंट फंड ईपीएफओ के बारे में हमने जाना। तो आज के डिस्कशन में बस इतना ही। Thank you, thank you very much for discussion.